हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सोरेन के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाला आज के लिए जो अपना मैच रहेगा, ठीक है, फैनकोड ECS T10 का ही मैच है, स्वीडन वर्सेस एस्टोनिया के बीच में एक नई सीरीज जो है स्टार्ट हो रही है अभी के लिए। तो उसके क्या Playing11 निकल कर आती है, क्या सारी चीज़ें रहेंगी, सब डिस्कस करने वाले हैं। एंड ग्रैंड लीग के लिए मैं बोलूँगा ज़्यादा अच्छा ही मैच अगर स्मॉल लीग के कंपैरिजन में देखा जाए तो। स्मॉल लीग में फिर भी थोड़ा बहुत आप इन्वेस्ट कर सकते हो, करना चाहो तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, बट ग्रैंड लीग के लिए मैच काफ़ी ज़्यादा सही बनता है। ग्रैंड लीग में आप अलग अलग कॉम्बिनेशन इस मैच के लिए जो है ठीक ठाक बना पाओगे, जिससे विन कर सकते हो। तो क्या Playing11 रहेगी, कौन से वो प्लेयर्स रहेंगे जिनको पिक करना है, सारी चीज़ें करने वाले डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना, आखिर तक देखोगे तभी सारी चीज़ें पता चलेंगी। एंड साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक इस आपको ना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, या फिर पिन कमेंट में देखोगे, कमेंट सेक्शन में पिन कमेंट में भी आपको जो लिंक है Telegram Channel का वो देखने को मिल जाएगा, तो जाके ज्वाइन कर लेना। क्योंकि जो फाइनल टीम वगैरह आएगी या कोई भी अपडेट वगैरह आती है, कोई भी इस मैच के रिलेटेड अपडेट आती है दूसरे मैचेस के रिलेटेड, तो सारी चीज़ें आपको वहीं देखने को मिलती है, तो मिस नहीं करना है, ठीक है। तो जल्दी जाके ज्वाइन कर लो। बाकी बात करें देखो अपने मैच की, तो स्वीडन वर्सेस एस्टोनिया के बीच में रहेगा मैच और 17 जून अपना शनिवार का दिन। बाकी मास्टर क्रिकेट क्लब में मैच जो खेला जाने वाला है, जहां पर अभी जो रिसेंटली में फैनकोड ECS T10 Sweden वाले ही जो मैचेस है वो खेले जा रहे थे, बट यहाँ पर थोड़ा अलग है, वो एक थोड़ा अलग चीज़ थी, ठीक है। बाकी उसके पिछले तीन मैचेस के विकेट ज़रूर लिखे हैं, विकेट्स देखकर तो मैं बोलूँगा आप एकदम भाई हक्के बक्के रह जाओगे। एक चीज़ ये भी है, अब यहाँ पर आपको ना पेसर्स के विकेट बहुत ज़्यादा दिख रहे होंगे। रीज़न पेसर्स के विकेट लेने का क्या है कि स्पिनर से बॉलिंग ही नहीं कराई जा रही है। मान लो अगर आप पांच बॉलर से बॉलिंग करा रहे हो ना, उसमें से आपको चार पेसर देखने को मिल रहे हैं, तो कैसे ही फिर स्पिनर्स के विकेट आएंगे। अब एक चीज़ यहाँ पर ये नोटिस करोगे आप तीनों ही मैचेस में कि स्कोर तो चलो बहुत ज़्यादा बड़ा बन नहीं रहा है, 86 यहाँ बने थे, ठीक है, ये फाइनल था, और उसके बाद में 16 जून को ये यहाँ से 109 बने थे, चेज़ कर दिया था 8 ओवर में। यहाँ पर 16 जून को 99 बने थे और ये चेज़ नहीं कर पाए थे 10 ओवर में, मात्र 43 बनाए थे नॉन रिप्लाई में। अब दूसरी चीज़ जो आप नोटिस करोगे ना यहाँ पर, वो क्या है कि सेकेंड इनिंग में जो स्पिन है उनको विकेट नहीं मिले, सॉरी फर्स्ट इनिंग के जो स्पिनर है उनको विकेट नहीं मिले, सेकंड में तो मिले हैं, फर्स्ट इनिंग के जो स्पिनर्स हैं उनमें विकेट नहीं मिले, सेकंड में तो फिर भी 3 2 1 ऐसे विकेट यहाँ पर मिले हुए हैं। ओवरऑल 22 विकेट पेसर्स के फर्स्ट इनिंग में, सेकंड में है 15, स्पिन के फर्स्ट में कुछ है नहीं और सेकंड इनिंग में 6 विकेट है। हालांकि देखो अब आप बोलोगे क्या ही यहाँ पर ये विकेट वाला एनालिसिस कर रहे हो कि भाई वो एक मैट वाली जो पिच होती है अब उसमें क्या ही फ़र्क पड़ना है। देखो फ़र्क नहीं पड़ेगा उसमें, बट ये बताने का रीज़न ये था कि यहाँ पर पेसर्स को ही मदद मिल रही है। आ, मदद तो क्या मिल रही है, मतलब पेसर्स ही यहाँ पर विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है। अब चाहे कैसे भी आप इस चीज़ को समझ सकते हो। और दूसरी जो यहाँ पर कोइंसिडेंस समझ लो कि जो पिछले तीन मैचेस खेले गए उसमें फर्स्ट इनिंग में स्पिन को विकेट नहीं मिले, तो हो सकता है आज भी ना मिले, तो फर्स्ट इनिंग के स्पिनर उतने ज़्यादा अच्छे आपके लिए नहीं रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप इसको लेके चल सकते हो। बाकी भाई यहाँ पर कोई आ, जैसे अपनी क्रिकेट में पिच होती है वैसी है नहीं, यहाँ पर वो मैट वाला सिस्टम रहता है। बाकी Playing11 क्या रहेगी, देखो बहुत ज़्यादा बड़े स्कोर नहीं है दोनों ही टीम के कि कोई पंद्रह बीस मेंबर का स्कोर है, तेरह चौदह मेंबर के स्कोर है दोनों ही, दो दो तीन तीन जो बेंच प्लेयर है। बाकी आपको मेनली जो Playing11 में ही देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ से स्वीडन है, शेर अली है जो राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं, और वैसे तो मैं बोलूँगा आठ जीरो एक दस ओपन भी करेंगे साथ ही साथ, ये भी ध्यान रखना। दस रन जीरो विकेट है, फिर ग्यारह रन जीरो विकेट है, फिर एक सौ आठ रन एक विकेट देखने को मिलते हैं। उसके बाद में इमाल जुआक है जो कि right hand batter right arm medium है, हालांकि बॉलिंग करते नहीं है, विकेट कीपर सेक्शन में आपको मिलेंगे, तो इनको लेकर चल सकते हो अपनी सेफ टीम के लिए। रीज़न क्या है कि रन वगैरह काफ़ी ठीक ठाक इन्होंने बनाए हुए हैं बीच में। अगर मैं पिछले पाँच मैच की बात करूं तो दो मैच में तो एकदम ही फ्लॉप रहे हैं, बाकी के तीन मैचेस में इन्होंने रन्स बनाए हैं, और इवन जितने बना रखे हैं उस हिसाब से अगर देखा जाए तो भाई पचास भी क्रॉस कर सकता है, ओपन भी आएगा, ठीक है। तो जुआक आपकी स्मॉल लीग टीम के लिए ठीक ठाक ऑप्शन बनता है। बाकी उसके बाद में अबूजार है जिन्होंने एक मैच तो बढ़िया खेला है 45 रन, बाकी मैचेस में कुछ ज़्यादा खास इन्होंने नहीं करके दिखाया है। और उसके बाद में आते हैं Zakir Taqavi, left hand batter, left arm orthodox. Run देखें विकेट देखें कुछ भी ज़्यादा खास है नहीं यहाँ से, छः रन एक विकेट है, फिर ग्यारह रन जीरो विकेट है, फिर यहाँ से तीन विकेट है, फिर चार रन जीरो विकेट, और फिर यहाँ से जीरो रन और एक विकेट के साथ में है। तो ज़कार तवई तकावी उतनी ज़्यादा अच्छी फॉर्म में तो यहाँ से दिखे नहीं है देखो पिछले चार मैच में, बट अगर रखना चाहो एज अ स्पिनर है तो रख सकते हो। बैटिंग तो जो ऊपर करेगा थोड़ी तो हो सकता है रन वगैरह आपको बना कर दे दे, हालांकि अभी तक तो बना ही नहीं है। उसके बाद में सहजेब चौधरी है, right hand batter, right arm medium में बॉलिंग करते हैं, और बॉलिंग में अगर आप विकेट देखोगे तो काफ़ी अच्छे निकाले हुए हैं। अगर मैं इस एक मैच को छोड़ दूं तो बाकी चार विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट जो है आपको इनकी तरफ से देखने को मिल जाता है। वहीं पर उसके बाद में आते हैं शमीउल्लाह रहमानी जो कि right hand batter, right arm medium है, और बैटिंग से तो उतना कुछ खास नहीं, बट हाँ बॉलिंग से बीच बीच में रन विकेट जो इन्होंने निकाले हुए हैं, जिस चार मैच में से दो में तो बहुत बढ़िया बॉलिंग की है, और एक मैच ऐसा है जिसमें इन्होंने मात्र बीस रन बनाए थे और उस मैच में बॉलिंग नहीं डाली थी, ठीक है, वैसा कुछ था। उसके बाद में यहाँ से आपको सईद अहमद देखने को मिलते हैं, left hand batter, right arm medium. ये जो है ये बैटिंग ऊपर भी कर सकता है, कोई भरोसा नहीं है इसका, ठीक है। ये बैटिंग आपको ऊपर भी करते हुए दिख सकता है और मोस्ट प्रॉब्ली ये ऊपर ही करेगा बैटिंग, तो बिल्कुल इसको रखना है। एज अ सी वी सी भी कर सकते हो। रीज़न क्या है कि भाई ये बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों से पॉइंट दे सकता है आपको। पिछले अगर पांच मैचेस देखोगे, एक मैच में सिक्सटी टू है, एक मैच में फोर्टी थ्री है और एक मैच में सेवेंटी थ्री है। तो अगर भाई तीन मैच में रन बना रखे हैं पिछले पाँच में से, तो काफ़ी सही ऑप्शन तो ऑब्वियसली बनता है। और साथ ही साथ बॉलिंग भी कराता है जिसमें ये एक से दो विकेट निकाल सकता है, ठीक है, पूरे दो ओवर भी डालेगा। तो as a C V C option इसीलिए बनता है आपकी सेफ स्मॉल लीग टीम के लिए।
उसके बाद में आपको नसुर नसीर बलूच देखने को मिलते हैं, right hand batter, left arm medium, और विकेट तो भाई इनने बढ़िया निकाल रखे हैं पिछले पाँच मैच, और चार मैच ऐसे हैं जिसमें दो दो विकेट आपको उनकी तरफ से देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ रन वगैरह बीच बीच में आ जाते हैं अच्छे खासे, जैसे बीस और तेईस का स्कोर देखने को मिलता है, तो नसीर बलूच भी इंपॉर्टेंट बनते हैं। ऊपर के इतने ज़्यादा प्लेयर लेने की ज़रूरत नहीं है, जैसे अजब चौधरी हुए, ज़कीर तकावी हुए, अबूजार हुए, बट यहाँ से सईद अहमद हुए और नसीर बलूच हुए, इनको ज़रूर आप लेकर चल सकते हो अपनी टीम में। एज अ सी बी सी भी कर लेना आपकी स्मॉल लीग टीम के लिए। उसके बाद में खालिद जाहिद है, right hand batter, right arm medium, wicket वगैरह बीच बीच में तीन तीन निकाले हैं, तो ये आप उस तरीके का बॉलर समझ सकते हो कि भाई विकेट निकाले तो सीधे तीन चार पे हाथ मारे, ना तो विकेट लेस है, ठीक है, वैसा वाला। बाकी उसके बाद में प्रशांत शुक्ला है, लेग ब्रेक बॉलिंग डालते हैं, पांच मैच में इन्होंने कुल मिलाकर छः विकेट निकाले, एक ही मैच में चार आ गए थे, बाकी दो मैच में एक एक विकेट और बाकी दो मैचेस यहाँ से इनके विकेट लेस रहे हैं। उसके बाद में आपको ज़बी जाहिद देखने को मिलते हैं, right hand batter, right arm medium, बीच बीच में रन तो है बट उतने ज़्यादा विकेट्स नहीं है, ठीक है। यहाँ देखोगे जीरो जीरो विकेट है और भी दो मैचेस है जिसमें जीरो जीरो विकेट है और एक ही मैच ऐसा है जिसमें एक विकेट इन्होंने निकाल रखा है, तो उतना ज़्यादा कुछ बहुत बढ़िया काम तो इधर से ज़बी जाहिद ने किया नहीं है। वहीं अगर बात करें इनके बेंच प्लेयर की, बेंच में कौन कौन है, बेंच में दो प्लेयर है, एक तो सुदाश खान है और सिर्फ एक ही मैच में चला है छत्तीस है, बाकी एक नज़र मोहम्मद है। हाँ, इनके विकेट ठीक है, पिछले पाँच मैच में से तीन बार इन्होंने विकेट निकाले, एक बार चार, एक बार दो, एक बार एक, लेफ्ट आर्म पे इसे बॉलिंग करते हैं। तो ये है कहानी इस टीम की। बाकी अब आ जाते हैं अपनी दूसरी टीम के ऊपर। देखो अब अगर बात करें अपने भाई इनके बॉलर्स में बता देता हूँ कौन कौन ये यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ से आपको सईद अहमद और नसर बालूच आपको यूज़ होते हुए दिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको खालिद जाहिद, प्रशांत शुक्ला ये बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। बाकी उसके अलावा अगर बात की जाए तो ज़्यादा बॉलर्स फिर है नहीं, फिर मे बी आपको तकावी बॉल करते हुए दिखे और ज़्यादा किसी के चांस नहीं रहेंगे, ठीक है। अब अगर बात की जाए दूसरी टीम की जो कि रहने वाली है एस्टोनिया। एस्टोनिया की तरफ से देखा जाए बैटिंग ऑर्डर में ही लिखा हुआ है मैंने, अली मसूद इधर से ओपन करेंगे, right hand batter, right arm medium है, दस रन जीरो विकेट, दो रन एक विकेट है, फिर सिक्सटी नाइन, फिर फोर्टी फोर, तो बीच बीच में वो बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी खासी की हुई है इन्होंने। बाकी विकेट उतने ज़्यादा नहीं है, चार मैच में बॉलिंग है जिसमें आपको एक ही मैच में विकेट जो है देखने को मिलता है, बट हाँ एज अ सेफर चॉइस लेकर चल सकते हो अली मसूद को अगर रखना चाहो तो। बाकी उसके बाद में अर्श, अरशलान गोंडल है, इन्होंने पिछले तीन मैच में तो अच्छे रन्स बनाए हैं, थर्टी फाइव, ट्वेंटी सेवन और यहाँ से नाइन्टी टू रन है, तो पिछले तीन मैच में तो अच्छे खासे रन है, बाकी उससे पहले दो मैच में फ्लॉप भी हो, but as a safer side जो रिसेंट फॉर्म है इनकी उस हिसाब से मैं बोलूँगा एस्टोनिया को लेकर चल सकते हो टीम में। स्टुअर्ट हुक है जिन वो भाई काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट है रन्स वगैरह में, sixty nine, twenty five, seventeen, twenty three का स्कोर देखने को मिलता है। एक बार ऐसा है जिसमें नो भी बनाए। बाकी उसके बाद में सैफुर रहमान है, राइट हैंड बैटर और ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं और रन वगैरह ठीक ठाक है। बाकी बॉलिंग इन्होंने एक ही मैच में कराई है जिसमें तेरह रन थे, तो बॉलिंग उतनी ज़्यादा कराते नहीं है, तो एज अ बैटर ही आप समझ कर चलना सैफुर रहमान को। बाकी पिछले मैच में पचास मारा है। उसके बाद में यहाँ से जिशान अली रहते हैं, right hand batter, right arm medium, bowling तीन मैच में, जिसमें दो में तो विकेट है, एक में विकेट लेस है, बाकी रन भी है थर्टी सेवन और ट्वेंटी फाइव इन्होंने बनाए हुए हैं, तो ले सकते हैं टीम में, ठीक है। कुछ ना कुछ आपको पॉइंट से देकर ही जाएगा। बाकी उसका बाद में यहाँ से बिलाल मसूद है, राइट हैंड बैटर है, राइट आर्म पेसर है, बॉलिंग हालांकि कराते नहीं है, एक ही मैच में कराई है। उसके अलावा पच्चीस और अड़तीस का स्कोर है, बाकी तो बैटिंग से फ्लॉप रहे पिछले पाँच में से तीन मैच में, दो में चला है जिसमें पच्चीस और अड़तीस बनाए। बाकी Manish Gupta right hand batter है, अब कोई भी ऐसा रिसेंट फॉर्म इनका है नहीं, तो मैं ओवरऑल रिकॉर्ड बता देता हूँ। इक्कीस मैच में चार सौ छियालीस रन है मनीष गुप्ता के और सात विकेट निकाल रखे हैं सोलह ओवर डालकर, ठीक है। बाकी उसका बाद में यहाँ से आ, कले विश्लप्पू है जो कि राइट हैंड बैटर है, राइट आर्म मीडियम है, विकेट उतने नहीं है, पिछले पांच मैच में दो ही मैच में विकेट है जिसमें एक एक निकाला है, बाकी टाइम एकदम नील बटे सन्नाटा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से साहिल चौहान है, राइट हैंड बैटर, अट्ठाईस मैच में सेवन नाइन्टी टू रन बना रखे हैं और सत्रह इन्होंने विकेट्स निकाले हुए हैं। उसके बाद में आता है David Robson, left hand batter, right left arm medium है, चार रन एक विकेट है, फिर अट्ठारह रन एक विकेट है, फिर विकेट लेस, फिर उनतीस रन विकेट लेस है। और उसके बाद में आते हैं यहाँ से रिचर्ड पार्किन, इन्होंने विकेट अच्छे निकाल रखे हैं, बावन मैच में वही चौंसठ विकेट्स निकाले हुए हैं, तो ले सकते हो रिचर्ड पार्किन को अगर टीम में रखना चाहो, ज़्यादा बुरा ऑप्शन होगा नहीं। तो एस्टोनिया की तरफ से अगर देखो सेफर पिक्स देखे जाए कि भाई सेफ कौन कौन से प्लेयर बनते हैं, तो यहाँ से अली मसूद है, अरसलान गोंडल है, इवन स्टुअर्ट हुक भी ठीक ठाक है जिसको ले सकते हो, जिशान अली आपके लिए ठीक पिक बनता है, बिलाल मसूद मैं बोलूँगा थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाला चांस है, बट हाँ ठीक है, रखना हो तो रख सकते हो, ज़्यादा वो दिक्कत नहीं है। उसके बाद में यहाँ से अगर देखा जाए तो आ, साहिल चौहान ठीक है, विकेट वगैरह निकाले हुए हैं ओवरऑल अगर देखा जाए तो, और यहाँ से रिचर्ड पार्किन, तो ये बनते हैं सेफ पिक्स। अब अगर इधर से बात की जाए, आ, वैसे इनके स्कोर में एक और प्लेयर है रफ़ीक खान नाम से, जो कि डिसेंट है एंड मे भी आपको Playing11 में देखने को मिल जाए। अभी वो ना स्कोर में तो है बट फैंटेसी ऐप्स में मेंशन नहीं है, तो अगर आ जाता है तो खेलता है तो आप ले सकते हो उस प्लेयर को, रफ़ीक खान नाम से होगा। बाकी अगर इनके बेंच की देखा जाए तो रामकृष्णन है, right hand batter, right arm medium है, विकेट वगैरह भी नहीं है, रन भी नहीं है, कुछ नहीं किया। बाकी सईदुद्दीन का जो रिकॉर्ड है वो अवेलेबल है नहीं, लेफ्ट आर्म पे ही बॉलिंग करते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर कि इन सबको देख के वो अपनी टीम क्या बन जाती है। तो टीम की जो हम बात करें तो भाई देखो, जो जो चीज़ें मैंने बताई है, जो प्लेयर्स मैंने आपको बताई, उन्हीं को मैंने यहाँ से रखा हुआ है अपनी टीम में, ठीक है। और जैसा कि जुआक विकेट कीपर सेक्शन में बोल रहा था आपको रखना है इसको, सईद अहमद है, गोंडल है और यहाँ से उर रहमान को रखा हुआ है मैंने। उसके बाद में बलूच है, बिलाल मसूद, रहमानी और यहाँ से सहजब चौधरी है, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में और कोई इनसे बेहतर फिर ऑप्शंस बनते नहीं है। बॉलर सेक्शन की बात की जाए तो तकावी को हमने रख लिया, बाकी विस्लप्पू है और यहाँ से आ, अली को मैंने पिक किया हुआ है। कैप्टन आप यहाँ से सईद अहमद को कर सकते हो, अली को वाइस कैप्टन कर सकते हो, या अली को कैप्टन करके सईद अहमद को वाइस कैप्टन भी आप ट्राई कर सकते हो यहाँ से। तो ये हो जाते हैं दो चीज़ें। बाकी काफ़ी सारे लोग बलूच के साथ में भी जाएंगे, तो अगर जाना हो तो चले जाना। बाकी मेरे अकॉर्डिंग जो ज़्यादा सेफर पिक्स बनते हैं वो अहमद और यहाँ से अली ही बनते हैं। तो ये हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना है ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी जो टीम्स अपडेट गिव अवे सब चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलती है, तो मिस नहीं करनी है, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।